हेलो फ्रेंड्स, एक नई रेसिपी के साथ मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही क्रंची, स्पाइसी, चटपटे masala peanuts. तो आप इस रेसिपी को देखने के लिए वीडियो को पूरा ध्यान से देखें। तो चलिए कुछ नया सीखते हैं। Masala peanut बनाने के लिए हम एक ये बड़ा बॉल लेंगे, जो कि स्टील कांच आपके पास जो अवेलेबल हो ले सकते हैं। उसमें हम एक बड़ा कटोरी मूंगफली डालेंगे, नमक स्वादानुसार लेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक पिंच बेकिंग सोडा, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला, थोड़ा सा अदरक और लहसुन का पेस्ट है। इससे जो हमारी पीनट्स हैं उनका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब इसमें हम एक पिंच हींग डालकर सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इनमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इनको अच्छे से मिलाएंगे और हमें मूंगफलियों में थोड़ा एक्स्ट्रा पानी ऐड करना है ताकि ये थोड़ा सा फूलेंगी भी और जब हम ड्राई मसाले इनमें ऐड करेंगे तो इनकी कोटिंग बहुत ही अच्छे से होगी। और ये देख सकते हैं मैंने मूंगफलियों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और इनमें थोड़ा सा पानी एक्स्ट्रा दिख रहा है, इतना ही हमें पानी चाहिए। मूंगफलियाँ हमारी जब तक सेट हो रही हैं तब तक हम अपने ड्राई मसाले रेडी करेंगे। तो उसके लिए एक इस तरह का बाउल लेंगे और उसमें हम सबसे पहले एक छोटा कटोरी बेसन लेंगे, आधा कटोरी हम इसमें मैदा ऐड करेंगे और वन फोर्थ कटोरी हम इसमें चावल का आटा लेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, नमक स्वादानुसार लेंगे, एक पिंच बेकिंग सोडा, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और चाट मसाला। अब इनको हम ड्राई ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये जो हमारा मिश्रण का रेशियो है आप इसी तरह से आप अपनी क्वांटिटी के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये देख सकते हैं मूंगफलियाँ हमारी अच्छे से फूल चुकी हैं और जो इनमें मसाला है अच्छे से ऑब्जर्व हो चुका है। अब इनमें जो हमने ड्राई मसाले रेडी किए थे उनको हम इसमें दो-दो चम्मच डालकर हम इनमें बिना हाथ लगाए इस तरह से इनकी कोटिंग करेंगे। ये बहुत ही आसान और परफेक्ट तरीका है। इस तरह से जब हम masala peanuts बनाते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा क्रंची, मसालेदार, चटपटे बनकर तैयार होते हैं। जो मसाले हमारे बाउल में चारों तरफ चिपक गए हैं उनको हम इस तरह से स्पून की सहायता से ही निकाल देंगे। इसमें हाथ का इस्तेमाल नहीं करना है और इनको इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे। इनमें एक अच्छी सी मोटी सी लेयर, अच्छी सी कोटिंग हो जाए, बस हमें उतना ही मसाला इस्तेमाल करना है। अगर आपके ड्राई मसाले बच जाते हैं तो आप उनको एयर टाइट कंटेनर में भरकर 20 से 25 दिन तक स्टोर कर सकते हैं।
कोटिंग हमारी अच्छे से हो चुकी है। अब इनको हम 10 मिनट के लिए सेट होने देंगे ताकि ये अच्छे से इनमें मॉइस्चर आए और इनका जो मसाला है वो अच्छे से कलर आ जाए। ये देख सकते हैं पीनट में हमारी अच्छा येलो कलर आ चुका है। ऑयल हमने गरम करने रख दिया है, फ्लेम मीडियम रखेंगे। जो हमारा ऑयल है वो मीडियम हीट का रखेंगे और हम इनमें ये सारे पीनट हैं वो डाल देंगे। और ये देख सकते हैं पीनट डालते समय ही एकदम अलग-अलग हैं, ये बिल्कुल भी एक दूसरे में चिपके नहीं हैं। ये इस तरह से अगर आप पीनट बनाते हैं तो बहुत ही आसानी से पीनट आपके बनकर तैयार हो जाते हैं। और ये देख सकते हैं इनमें आवाज़ आने लगी है, ये अंदर तक क्रंची हो चुके हैं। अब इनको हम निकाल लेंगे। इसी तरह से जो हमारे बचे हुए masala peanuts हैं उनको भी हम फ्राई कर लेंगे। मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं या मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दूसरों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी तरह से हम सारे masala peanuts हैं वो बनाकर रेडी कर लेंगे। और ये लीजिए हमारे बहुत ही चटपटे मसालेदार क्रंची masala peanut बनकर रेडी हैं। आप इनको इस तरह से भी सर्व कर सकते हैं। अगर आप बच्चों के लिए निकालना चाहें तो निकाल सकते हैं। और फिर अपने लिए थोड़ा सा इनको और चटपटा बनाएंगे, उसके लिए हम डालेंगे इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला और हल्का सा जब ये गर्म रहेंगे तभी हम इनको मिक्स कर देंगे ताकि मसाले इनमें अच्छे से चिपक सके। अच्छे से ठंडा करने के बाद आप इनको एक महीने तक एयर टाइट कंटेनर में भरकर स्टोर कर सकते हैं और जब मन करे गर्मा गर्म चाय के साथ एंजॉय करें। Thank you.